हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टो माई चैनल फ्रेंट्स आज हम लेके आये हैं आप सब के लिए सर्दियों का खास ट्रिंग जो आप सब को सर्दियों से बचाएगा और साथ में आप सब का वजन भी कम करेगा और पेट की चर्वी को रातो रात खतम कर देगा ये ड्रिंग पेट की चर्वी और वजन तो कम करेगा ही साथ में इसके दूसरे भी बहुत फायदे हैं तो वीडियो पूरा देखिएगा मिस मत कीजिएगा अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा फ्रेंज फैमिली के साथ सेयर कीजिएगा अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो फिलीज सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बिल आइकन को भी प्रेस का दीजिए ताकि हर नए वीडियो आप तक पहुंच जाए तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो ड्रिंक बनाने के लिए हमें किन किन चीजों किया सकता पड़ेगी और देख लेते हैं तो यह देख लिए सिंपल अधरक जो हमारे किचन में ही होता है नेवू चाहिए तो यहाँ पे नेवू का इस्तिमाल करने वाले हैं यहाँ पे मैं आधा नेवू पहले से ही ले ली हूँ क्योंकि हमें आधे नेवू ही चाहिए और तिसरी चीज चाहिए हमें लैसुन लैसुन दो से तीन या चार भी ले सकते हैं और यहाँ पे मैं क्रस कर ली हूँ अदरक को अब मैं लैसुन को क्रस करूँगी आप सबको बताना चाहूंगी कि ठंड में लैसुन बहुत उपयोगी होता है इसमें बहुत सारे ततों पाए जाते हैं या जिवाण उरूधी होता है या एंटिवाइरल एंटिफंगल्स होता है जो सर्दियों में बहुत फैड़ा करता है अब लेते हैं एक इंच दरग का टुकड़ा और इसे कटुकस करेंगे तो अदरग भी सर्वियों में बहुत उप्योगी होता है या जूस स्पेसल सर्वियों के लिए बना रहे हैं क्योंकि सर्वियां आ चुकी हैं सर्वियों में देखा गया है कि वजन ज्यादा भर जाता है तो यह जूस सर्दियों से बचाएगा भी साथ साथ आपका वजन भी कम करेगा और पेट की चर्वी भी खतम कर देगा अब ले लेते हैं नीबू को तो नीबू के बारे में बताते हैं नीबू के जूस के साथ साथ इसका छिलका भी हमें चाहिए क्योंकि हम आपको बता दे कि नीबू के छिलके में कुछ एसे तत्व पय जाते हैं जो हमारे सरीर के लिए बहुत उपयोगी होता है या हमें कई प्रकार की बिमारियों से बचाते हैं नीबू के जूस के साथ साथ छिलका का भी परयोग करेंगे बस ध्यान ये देना है कि नीबू के बीज को निकाल लेना है तो आप सबको पता है कि नीबू में बरपूर मातरा में बिटामिन C पाया जाता है तो हमारे सरीर के लिए कितना फैदा करता है नीबू और चौती चीत चाहिए हमें गरम पानी तो यहाँ पे उबलता हुआ पानी लेंगे गरम पानी किसी बाउल में गिलास में इसे डाल लेंगे और इसी में जो गदुकस किये थे नीबू, अदरक, लैसन इसको इसी में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंड्स आपका जूस तैयार हो रहा है या सर्दियों में इतना फैदा करता है कि आपको ना खासी होगी ना जुकाम होगा अगर इस ड्रिंग का हर रोज सेवन करते हैं तो या बेपी को कंट्रोल करता है या जूस गठिया दर्द में बहुत फैदा करता है हमारे युमुनिटी पावर को बढ़ाता है कई परकार की एलर्जी से लडने की छमता है या जूस लेडिस के लिए मार्शिक धर में बहुत उपयोगी होता है इसमें एक पात ध्यान रखनी है कि वे मैलाएं इस ड्रिंग को ना ले जो प्रेगनेंट है जो मैलाएं प्रेगनेंट है इस ड्रिंग को ना ले इसके अलावा वो मैलाएं ले सकती हैं जो बच्चों को दूद पिलाती है आप इस जूस को किसी गिलास या कप में छान इस ड्रिंग को सोते समय लें तो आप कभी बीमार नहीं पड़ेंगे, सर्दियों में कोई बीमारी नहीं होगी, अगर इस ड्रिंग को हर रोज लेते हैं तो आप सबको बता दूँ कि सुआत के लिए किसी चीज को ना खाएं क्योंकि आपके सेहत के लिए बहुत नुक्सान दायक होता है, ये ड्रिंग को अच्छा ना लगे लेकिन ये ड्रिंग के सेहत के लिए बहुत पायदे मन्द है तो फ्रेंट्स आप सबको एक बार और बताना चाहूंगी कि इस ड्रिंग को रात को सोते वक्त लें और सुबा देखें आप बहुत फिरेश महसूस करेंगे तो फ्रेंट्स वीडियो आप सबको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा और आगे इसी तरह और वीडियो आने वाली है तो उसे मिस मत कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और मिलते हैं नेश्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू